दोस्तों, जो twin flame union है उसको थोड़ा सा समझने में टाइम लगता है, क्योंकि आज तक जो हमें सिखाया गया है is only and only about soulmate relationship, कैसे हम बाहर से अपने रिलेशनशिप्स बनाएं, कैसे हम ऑपोजिट सेक्स को अट्रैक्ट करें। इनफैक्ट बड़े बड़े फिलोसोफर्स या अभी भी जितने भी साइकोलॉजिस्ट हैं या बड़े प्लेटफॉर्म पे आज भी बात कर रहे हैं, वो इसी सब्जेक्ट के इसी लाइन में बात कर रहे हैं, क्योंकि उनको भी twin flame twin flame union के बारे में नहीं पता। So all they will teach you कि ओके, आप अगर वो अगर वो सेल्फ लव भी सिखाते हैं फिर भी वो टोटल सेल्फ लव नहीं सिखा पाते, क्योंकि उन उनकी उनकी नज़रों में भी यही तरीका है to attract the opposite sex, and that has resulted in us attracting the wrong partner. So जैसे जैसे हाँ हम ग्रो अप होते हैं, हम we hit the puberty, we hit teenage years, तो हम आसपास देखने लग जाते हैं कि कैसे हम ऑपोजिट सेक्स को अट्रैक्ट करें, क्योंकि सबकी इच्छा होती है, सबकी डिज़ायर होती है कैसे हम आप यूनियन में आए, बट उस वक्त हमें twin flame कॉन्सेप्ट का पता नहीं होता है और कोई डायरेक्शन भी नहीं होती है। हमें ऑपोजिट आइडियाज़ बताए जाते हैं, घर पे कुछ और बताया जाता है और स्कूल वालों ने आ, कुछ और बोला होता है, जो हमारे फ्रेंड्स होते हैं वो कुछ और बोलते हैं। तो क्योंकि आ, ये काफ़ी टॉपिक है जो हमें प्रॉपरली एजुकेट नहीं किया जाता इसके लिए, ना प्रॉपर एजुकेशन है, और हर एक घर की अपनी ही फ़िलॉसफी चलती है कि कई लोगों में, कई घरों में होता है कि अच्छा भाई तुम्हें अरेंज मैरिज करनी है, कई लोग अलाउ करते कि okay you have to find your own partner. Even then कुछ ना कुछ रूल्स आपको फॉलो करने पड़ते हैं, और वो रूल को समझने समझते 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 तो आधी ज़िंदगी चली जाती है कि या तो आपको फोर्स कर दिया जाता है अरेंज मैरिज में, या आपको you know even if you are exploring आपको पता ही नहीं होता है कि क्या पैरामीटर्स देखने हैं दूसरे को एक्सप्लोर करने के लिए। जो बॉलीवुड मूवीज़ हैं वो भी यही बताती हैं कि अगर आपको कोई मिल जाए जो आपको प्यार करे तो आप अपना हाथ दे दें उनको, whatever you know. So twin flame union does not come from that philosophy at all. आपको ये समझना होगा कि twin flame union यानी अपना यूनियन अपने अंदर अपने प्यार से, और वो प्यार है गॉड।
God is the prana, is the energy, is the light that is within you that loves you, guides you, nurtures you throughout this life and every lifetime forever. आप जब अपने आप को प्यार करोगे तभी आप अपनी नेचुरल एनर्जी में आते रहोगे। जैसे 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 नेचुरल एनर्जी में आते हो वैसे नेचुरली नेचुरली लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। Whether it be opportunities, situations, people, things आपकी तरफ नेचुरली आती, इवन अबंडेंस नेचुरली। तो ये वर्ड नेचुरली को अंडरलाइन कर लीजिए। क्यों? क्योंकि मैं नहीं कह रही कि आपको कुछ करना पड़ेगा, जिम जाना पड़ेगा, कुछ ऑल्टर करना पड़ेगा, आपका प्लास्टिक सर्जरी करनी पड़ेगी, कुछ नहीं करना है, मिरर एक्सरसाइज करनी है। You have to go in and heal all blocks that you are blocking yourself from being yourself. So जैसे डायमंड को धुला जाता है, तराशा जाता है ताकि वो अपनी शाइन आए, अपने आप ही शाइन आएगी आपकी, आपको कुछ करना नहीं है उसके लिए, which is totally opposite to the philosophy of the world. Philosophy of the world कहती है कि ऐसे बनो, ऐसे कपड़े पहनो, कुछ, अ, यू नो, um, आपको कुछ करना पड़ेगा, कुछ सर्कल्स में घूमना पड़ेगा, आप ये ऐप डाउनलोड करो और, um, पतले लगो। इतनी ज़्यादा प्रोग्रामिंग रहती है आपके अंदर और कब से चल रही है, इवन टीनेज ईयर से हम यहाँ से सुनते हैं, वहाँ से सुनते हैं, अच्छा लड़कों को ये पसंद है, अच्छा लड़कियों को ये पसंद है, लड़कियों को डिओड्रेंट लगाना अच्छा लगता है, बॉयज़ ऐसे करते हैं। So this is the thing, this is a problem actually, क्योंकि आपके अंदर ये प्रोग्रामिंग, क्योंकि आप नर्वसनेस में रहते हो हमेशा। फिर, अ, डेटिंग वर्ल्ड में जाते हो तो आप इतना ज़्यादा आपके अंदर रहता है वहम, प्रोग्रामिंग, सामने वाला भी आपको ऐसे ही ट्रीट करता है कमोडिटी की तरह कि ये चेकलिस्ट है, ये चेकलिस्ट है, ये चेकलिस्ट है। आप चेकलिस्ट से चलोगे तो कैसे बनेगा? Thank God we have the solution of twin flames. God ने हमें पेयर्स में ऑलरेडी बनाया है, ऑलरेडी पेयर्स में बनाया है। You are already created with your twin flame. So you have to stop doing what you were doing to attract attention from the outside. Soulmate relationship को टोटली डिस्कार्ड करना पड़ेगा, ये फिलॉसफी को अपने माइंड से निकालना पड़ेगा। जब ये हम आइडिया के एरिया से हम अपने माइंड से निकाल देते हैं, we don't need to attract anyone from the outside. लोग कंप्लेन करते हैं ना कि अरे जब मैं, uh, I am so afraid to, uh, you know be myself, अगर मैं अपनी सेल्फ में रहती हूँ तो बहुत लोग अट्रैक्ट हो जाते हैं। No, it is because you are leaking your energy. You have only learn to leak your energy. आपने यही सीखा है बचपन से कि चाहे आपको किसी ने डायरेक्टली बताया नहीं बताया, आप देख रहे हो आसपास, even your parents to the some extent, कि आपको अच्छा लगना पड़ेगा तभी आपकी शादी होगी। आप तेरे से शादी कौन करेगा अगर तू ऐसे रहेगी तो? You don't know कब कब जाने अनजाने में आपके माइंड में ये प्रोग्रामिंग चली गई। So you have to give up everything of all this programming कि I choose to let go of all the programming that does not serve me in being myself and being in my twin flame union. How to be in your twin flame union is to be with yourself. अगर आप अपनी ओन एनर्जी में रहोगे, अपने ऊपर से ये प्रोग्रामिंग हटा दोगे, ये बिलीफ सिस्टम्स को हटा दोगे and let go of any soulmate energy कि अच्छा twin flame नहीं मिला तो मैं सोलमेट से काम चला लूँगी, क्यों? जब ऑलरेडी गॉड ने दिया है, ऑलरेडी गॉड ने दिया है। So give up and let universe do the work for you. आप अगर किसी भी एनर्जी में बोलते हो गॉड को, गॉड मुझे करना है, तो गॉड पीछे हट जाते हैं। ये हो रहा है आपके साथ। जब आप पीछे हट जाओगे, गॉड आपके लिए काम करेंगे। So this is about surrendering to God's energy, surrendering to God's truth कि गॉड ने मुझे ऑलरेडी पेयर्स में बनाया है, मुझे सिर्फ वो करना है जो मुझे अच्छा लगता है, मुझे सिर्फ अपनी एनर्जी में रहना है, मुझे कुछ एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं, मुझे किसी को अट्रैक्ट करने की ज़रूरत नहीं, मुझे कोई ऐप में जाने की ज़रूरत नहीं, मुझे कोई जिम विम ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं, मेरे को केवल वो ही करना है जो मुझे करना है। And I love myself. Mirror exercise करो दिन प्रतिदिन, रोज़ join coaching. Why I say join coaching, उससे आसान चीज़ें आसान हो जाती हैं। आपको दौड़ोगे आप twin flame union की तरफ, वरना देखते रहो वीडियोस, ठीक है। So let go of any philosophy जो आपको बताई गई है कि ऐसे आपको लोगों को रिझाना है, आपको पीपल प्लीज़ करना है, आपको मेन को अट्रैक्ट करना है या विमेन को, ऐसे विमेन ऐसे अट्रैक्ट होती हैं। No, just be yourself, जो आपको अच्छा लगता है, जैसे आप हो, बिल्कुल grounded, humble, beautiful, innocent, okay. इस एनर्जी में आने के लिए practice mirror exercise, join my group coaching and you will see the difference in your life. धीरे धीरे आप निखरोगे, आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो निखर नहीं आएगा, वो जो सोल का निखार है वो नहीं आएगा। अगर आप देखो बाहर बाहर से पोता पोती करते हो तो आपको टेम्प्रेरी रिलेशनशिप्स ही मिलेंगे। ये बॉडी टेम्प्रेरी है, सो केवल बॉडी के रिलेशनशिप्स मिलेंगे आपको जो टेम्प्रेरी हैं, या तो लाइफ टाइम तक भी चल जाएंगे, लाइफ टाइम तक भी चल जाएंगे, फिर क्या करोगे, दोबारा आओगे फिर दोबारा करोगे ये सब काम। हम्म, why leak your energy? God ने आपको बनाया है to create, you are created to be create, creative, right? So enjoy your energy for yourself. Why leak it? Why give it to someone? Why? हर आप, हर आपकी एनर्जी आपके लिए बनाई गई है। This is for you and only you. That when I say you is included, your twin flame union is included in that.
अगर आपको कुछ नहीं करना है, बाहर से कुछ अट्रैक्ट करने की ज़रूरत नहीं, उनकी तरफ चेज़ करने की, आपकी एक चेजिंग एनर्जी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी जब ये, ये करोगे जो मैं आपको कह रही हूँ। You are addicted and obsessed with your twin flame because आपको लगता है कि ऑब्सेस्ड होके, अडिक्ट होके ही मेरे को पाना है। ये कोई पहाड़ चढ़ने वाली बात ही है ही नहीं, पहाड़ चढ़ना ही नहीं है, पहाड़ ही नहीं है पहली बात तो। You just have to be yourself, ठीक है। I hope you grasping what I am trying to say. आपने अगर इस टॉपिक में डीप जाना है, definitely join my group coaching and I will train you, I will show you how to let go of these limited belief systems, uh, let go of soulmate idea, the idea कि सोलमेट या बाहर से कैसे किसी को अट्रैक्ट किया जाता है। ये बिल्कुल आइडियाज़ जो भी हैं लिखो, shun them all, because twin flame union comes by just loving yourself. It is very very easy. Okay friends, keep watching, subscribe to my channel, and I will see you in other videos. Bye.